नमस्कार दोस्तों, एक बहुत बड़ी जंग, क्या सच में Jio Disney+ Hotstar हो पाएगा कभी? और इतने बड़े मर्जअप के बाद जो ऑफिशियली तौर पे हो चुका है Jio Cinema and Disney+ Hotstar का, तो ज़्यादातर लोग जो ट्रेंड कर रहे हैं कि Jio Disney+ Hotstar होने वाला है, तो ऐसा किस तरीके से किया जाएगा और स्पेशली Disney+ Hotstar को अब फाइनली रिलायंस ग्रुप का पार्ट आप मान सकते हैं, तो यहाँ पे और भी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है क्योंकि दोनों ही प्लेटफॉर्म जो है वो अपनी अपनी कैटेगरी में बेस्ट हैं। और क्या सच में एक बड़े मर्जअप के साथ दोनों मिक्स हो जाएंगे और इंडिया में अब आपको Hotstar दिखाई नहीं देगा क्योंकि Jio Cinema पे ऑलरेडी Jio ने बहुत पैसा खर्च कर रखा है, तो वो उसे तो बिल्कुल भी हिलाने की कोशिश नहीं करेगा। क्योंकि तब हम नज़रिए के हिसाब से बात करें और किस तरीके से लोग दोनों ओटीटी प्लेटफॉर्म को देखते हैं। एक्चुअली Jio Cinema मतलब चीपेस्ट प्लेटफॉर्म जो कि मिक्स मिर्च मसाला आपको प्रोवाइड करवाता है। मेनली जो काम है इसका वो एंटरटेनमेंट हो गया, टीवी सीरीज़ हो गई, ड्रामा हो गया, इस तरीके की टीवी शो हो गया, इस तरीके की चीज़ें वो आपको रेगुलर प्रोवाइड करवाता है और उसमें वो नए नए चीज़ें लेके आता है। साथ में लाइव टीवी का भी आपको मसाला देता है। स्पोर्ट्स पार्ट्स में घुसने की कोशिश की है लेकिन लगता नहीं है कि पूरी तरीके से Jio Cinema फिट हो पाया है क्योंकि जो सब्सक्रिप्शन प्राइस है वो आपको उनतीस रुपये पर मंथ देखने के लिए मिलता है, इस वजह से ये और ज़्यादा चीपेस्ट प्राइस में चला जाता है। लेकिन सेकंड कैटेगरी में हम बात करें तो Disney+ Hotstar की स्पेशलाइज कह सकते हैं स्पोर्ट्स के लिए और आईपीएल का अलग ही धमाका देखने के लिए मिलता है। अभी बात करी जाए तो मेनली Jio Cinema के पास ही है राइट्स, लेकिन अब आपको ऐसा भी हो सकता है कि Disney+ Hotstar में आईपीएल के मज़े देखने के लिए मिले, क्योंकि यहाँ पे लोगों का माइंडसेट है क्योंकि ये एक प्रीमियम सर्विस है और इसका रिचार्ज भी आपको डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ रुपये तक देखने के लिए मिलते हैं, तो मतलब लोग इस पर खर्च भी करते हैं। और इसी वजह से एक सबसे बड़ा रीज़न हमें देखने के लिए मिलता है कि इसका मर्जअप नहीं हो पाएगा, दोनों ऐप और नाम आपको अलग-अलग ही देखने के लिए मिल सकती है। क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो जिस तरीके से रिपोर्ट निकल के आ रही है अंदर से, जो हमारा सपना था, जो लोग ज़्यादा का थंबनेल पे लगा के दिखा रहे हैं Jio Disney+ Hotstar जल्द ही मर्जअप होने वाले हैं, तो वो मर्जअप आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। रेगुलर अपडेट के लिए इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे WhatsApp ग्रुप चैनल मिल जाएंगे, जिससे कि आप रेगुलर अपडेट के लिए ज्वाइन कर सकते हैं और हमारे नए प्रोडक्ट भी चेक कर सकते हैं। कैटलॉग वीडियो डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे जाइए और एटलीस्ट हमारे नए प्रोडक्ट चेक कीजिए, आपके काम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वापस आते हैं टॉपिक पे, क्यों सबसे बड़ी दुविधा इस टाइम एक्चुअली रिलायंस ग्रुप को भी बनी हुई है। इतनी सारी कंपनियां संभालना, उसमें फिर भीड़ में से दो चीज़ें निकाल लेना, Jio Cinema की बात करें या Disney+ Hotstar की बात करें, ऑलरेडी हज़ारों करोड़ रुपए खर्च कर रखे हैं खरीदने के लिए, अब पार्ट ऑफ रिलायंस ग्रुप हो चुकी है, तो उसे किस तरीके से लोगों के सामने प्रेजेंट किया जाए या Disney+ Hotstar को शट डाउन कर दिया जाए, क्योंकि ये लोगों के दिमाग में एक प्रीमियम सर्विस तो लोग ज़्यादा पैसा खर्च कर सकते हैं। और ये न्यूज़ ज़्यादातर बात करी जाए तो मेनली लोगों के पास पहुंच जाएगी, लेकिन जो नॉर्मली आईपीएल के मैच देखते हैं उनके पास नहीं मालूम चलेगा कि कौन सा पार्ट किसका है, कौन कंपनी पीछे से कंट्रोल कर रही है। तो इसलिए जो मेनली वैसे एज पर रिपोर्ट बात करी जाए तो जो मतलब रिलायंस ग्रुप की इच्छा थी वो यही थी कि दोनों को मर्जअप कर दिया जाए और Hotstar को गायब कर दिया जाए, लेकिन अब उम्मीद ये लगाई जा रही है कि दोनों ही OTT application Jio cinema और Hotstar जो है वो जैसी चल रही थी कंटिन्यू चलती रहेंगी। और ऐसा भी हो सकता है, मुझे उम्मीद लग रही है कि जो आईपीएल सेशन है जो स्पेशली Jio Cinema पे, क्योंकि प्रीमियम लेके आएंगे तो फिर वो मज़ा नहीं रहेगा, उसे Hotstar पे शिफ्ट कर सकते हैं और लोग मजबूरी में फिर तो सब्सक्रिप्शन लेंगे और Jio Cinema जैसा चल रहा है वो वैसा ही चलता रहेगा। क्यों एक सबसे बड़ी दुविधा देखने के लिए मिलती है, बिना मर्जअप के ये कंटिन्यू दोनों इंडिविजुअल जैसी चल रही हैं वैसी ही चलेंगी, क्योंकि यहाँ पे हम बात करते हैं डाउनलोडिंग की कि कितने लोगों ने गूगल प्ले स्टोर से एप्लीकेशन को कौन सी को सबसे ज़्यादा डाउनलोड करा, कौन सी को सबसे कम डाउनलोड करा है। तो Hotstar की बात करते हैं तो Disney+ Hotstar एप्लीकेशन को जो कि 50 करोड़ लोगों ने गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर रखा है। ये इंडिविजुअल एप्पल आई स्टोर भी हो सकता है, अलग अलग स्टोर से आती है तो वहाँ पे ये काउंट नहीं होगा, लेकिन गूगल पे आपको 50 करोड़ यूज़र्स के द्वारा डाउनलोड की गई है Hotstar एप्लीकेशन। यही हम बात करते हैं Jio Cinema की, तो वहाँ पे सिर्फ 10 करोड़ डाउनलोड देखने के लिए मिलता है। एक तो ज़मीन आसमान का फ़र्क यहीं पे देखने के लिए मिलता है। ऊपर से बात करें यूज़र की तो Jio Cinema के पास जो सब्सक्राइबर देखने के लिए मिलते हैं, जो यूज़र देखने के लिए मिलते हैं वो 22 करोड़ 50 लाख देखने के लिए मिलते हैं। और Hotstar की बात करें तो वहाँ पे 33 करोड़ 30 लाख आपको सब्सक्राइबर देखने के लिए मिलते हैं। तो मतलब यहाँ पे भी 10 करोड़ सब्सक्राइबर का फ़र्क है और यही उम्मीद लगाई जा रही है कि ये दोनों इंडिविजुअल ही इस तरीके से वर्क करती रहेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं जो दबदबा भारी देखने के लिए मिलता है वो Disney+ Hotstar का देखने के लिए मिलता है, ना कि Jio का। और इसी वजह से लगता है कि दोनों एप्लीकेशन कंटिन्यू इंडिविजुअल रहेगी। एक Jio Cinema जो है वो एंटरटेनमेंट वाला पार्ट संभालती रहेगी और Hotstar जो है अब वो मेनली जो फोकस करेगा वो स्पोर्ट्स पे करेगा, जिससे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रीमियम ले सके और जो सब्सक्रिप्शन प्राइस है उसे भी थोड़ा सा हाइक करके आपको एक प्रीमियम इंजॉयमेंट देता रहेगा, क्योंकि Jio Cinema तो माइंड सेट है, चीपेस्ट ही है, तो वहाँ पे ज़्यादा लोग पैसा इन्वेस्ट नहीं करेंगे। लेकिन Hotstar पे ज़रूर कर सकते हैं क्योंकि वो पहले से ही महंगा चलता चला जा रहा है, तो उस पर इतना बड़ा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, यूज़र्स का माइंडसेट भी वही है। ये वीडियो आपको अच्छी लगे रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।